दोस्तों, क्या Tu Jhooti Main Makkaar करेगा 300 करोड़ पार वर्ल्ड वाइड। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका Tu Jhooti Main Makkaar के डे वन के ऑफिशियल वर्ल्ड वाइड के एपिसोड में। मतलब ओवरसीज से दोस्तों क्या हाथ लगा, और यही दोस्तों आपको बता देगा कि ये जो मूवी है लाइफ टाइम में वर्ल्ड वाइड में क्या 300 करोड़ कमाएगा या नहीं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के भाई आ रहे हैं कमेंट। देखो भाई, Tu Jhooti Main Makkaar इसने गाइस लिटरली डे वन में सरप्राइजिंग नंबर किए हैं। मैंने दोस्तों 15 करोड़ से ऊपर के नज़ारे देखने के ख्वाब नहीं देखे थे। मुझे नहीं लग रहा था कि भाई 15 करोड़ से ऊपर ये कमाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा बारह से 15 करोड़ के बीच में नंबर आ सकते हैं, क्योंकि कुछ जगह हॉलीडे था, कुछ जगह नॉन हॉलीडे, जिसके वजह से दोस्तों फ़र्क पड़ता। लेकिन दोस्तों इस मूवी ने 15 करोड़ के ऊपर की कमाई करके इस बात की तरफ इंडिकेट किया है कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस में ज़रूर दोस्तों चलेगी। और कहीं ना कहीं इतने लंबे वक्त का जो सूखा था, आफ्टर भाई देखो 40-45 दिन बाद पठान रिलीज़ हुई थी पहले, जिसने लिटरली सबके जेब खाली कर दिए थे। अभी एक बार फिर से दोस्तों यहाँ पे लोग थिएटर की ओर निकले हैं। तो क्या ये मूवी अपने बॉक्स ऑफिस में 300 करोड़ के कमाई करेगी या नहीं, बात करेंगे ओवरसीज से कल क्या लगा हाथ। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना जरूरी है। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों अगर हम लोग नए जनरेशन के स्टार्स देखें और उनका कोविड के बाद बॉक्स ऑफिस में हाल देखें तो भाई साहब ranbirkapoor की भी मूवीज़ ने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म किया है ओवरसीज़ में। इंडिया की बात आप लोग दो मिनट के लिए भूल जाओ, ओवरसीज़ की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। चाहे उनकी मूवी शमशेरा भी क्यों ना हो, ओवरसीज़ में ठीक ठाक कमाई आ, कर लिया था उसने। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ब्रह्मास्त्र ने 100 करोड़ से ज़्यादा का कमाई ओवरसीज़ से किया था, यानी कि ब्रह्मास्त्र की कमाई ओवरसीज़ में 112 करोड़ रुपए की हुई थी। अगर दोस्तों हम लोग इसके यानी कि Tu Jhooti Main Makkaar के कल के ओवरसीज़ की कमाई के ऊपर बात करें और टोटल वर्ल्ड वाइड की कमाई के ऊपर बात करें तो गाइस सेल्फी ने जितना अपने लाइफ टाइम में ओवरसीज से कमाया, जी गाइस मेरे ख्याल से साढ़े तीन या चार करोड़ से ज़्यादा सेल्फी ने नहीं कमाया ओवरसीज से। तो दोस्तों इसने तो अपने पहले दिन में ला के दिखाया, यानी कि तीन करोड़ पचास लाख रुपए के दोस्तों ओवरसीज के नंबर आए हैं डे वन के, जो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन नंबर है, मेरे ख्याल से ज़बरदस्त नंबर है, लाजवाब नंबर है। तीन करोड़ पचास लाख रुपए के दोस्तों नंबर सामने आए हैं ओवरसीज़ के। ये इस इस और इंडिकेट करता है कि ये मूवी लार्जर देन लाइफ नहीं है, मतलब मैग्नम ओपस नहीं है, रोमांटिक फैमिली एंटरटेनिंग मूवी है। फिर भी ओवरसीज़ में साढ़े तीन करोड़ मतलब एक ज़बरदस्त स्टारडम दोस्तों यहाँ पे ranbirkapoor का मालूम चलता है विदेशों में भी। उनकी मूवीज़ दोस्तों ये जवानी है दीवानी, या फिर आप लोग बर्फ़ी ले सकते हो, या फिर उनकी मूवी जो रॉक स्टार है उसने भी दोस्तों ओवरसीज़ में अच्छी कमाई की थी। तो ओवरसीज़ से ओवरसीज़ में दोस्तों इस बंदे का बाकी जो नए जनरेशन के स्टार्स हैं उनसे अच्छा ही है। तो दोस्तों इस मूवी की कमाई साढ़े तीन करोड़ ओवरसीज़ में रही है और इंडिया की कमाई पंद्रह करोड़ तिहत्तर लाख रुपए थी, जिसका ग्रॉस जाके कहीं अठारह करोड़ साठ लाख रुपए होता है, eighteen point six zero crore.
दोस्तों इसने टोटल अपने डे वन में जो कमाया है 22 करोड़ रुपए पार कर दिया वर्ल्ड वाइड में, 22.10 करोड़। जगह इस 22 करोड़ 10 लाख रुपए का इसका टोटल वर्ल्ड वाइड कल का बॉक्स ऑफिस नंबर रहा है, जो इस ओर इंडिकेट कर रहा है कि ये जो मूवी है 300 करोड़ क्लब में दोस्तों एंट्री ले सकती है। 300 करोड़ क्लब्स, 300 करोड़ क्लब में दोस्तों ये जाने का मादा रखती है। हालांकि दोस्तों मैं ये बात भी कहूँगा कि ये जो मूवी है इंडिया के अंदर कोई बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर नहीं ला सकती, ये बात दोस्तों मैं आपको कहूँगा, क्योंकि जो मास ऑडियंस है वो दोस्तों इस मूवी को पसंद नहीं कर रही है, ये बात सच्चाई है। फैमिली ऑडियंस, यहाँ पे जो बड़े एज के बच्चे लोग हैं, बच्चे बोल रहा हूँ, और जो यहाँ पे गाइज यूथ है वो इस मूवी को ज़रूर ही पसंद कर रहे हैं। मल्टीप्लेक्स में बहुत मजबूत है, लेकिन दोस्तों मास ऑडियंस सिंगल स्क्रीन में ये मूवी थोड़ा सा डाउन है, जिसके वजह से मुझे यहाँ पे दोस्तों नेट में 300 करोड़ के जो कलेक्शन है वो बहुत ही ज़्यादा दूर लग रहे हैं। अगर दोस्तों ये 200 करोड़ कमा ले तो मेरे हिसाब से गनीमत होगा। बाकी मेरा प्रिडिक्शन तो शुरुआत से ही आ, मतलब ब्लॉकबस्टर दोस्तों तो नहीं ही था, इतना था कि ये मूवी अपने बॉक्स ऑफिस में हिट ज़रूर होगी। 99% चांस था कि मूवी हिट हो जाएगी, बाकी 1% चांस कुछ भी हो सकता है। लेकिन नंबर देखने के बाद मुझे लगता है कि दोस्तों ये मूवी हिट होगी और नेट में 150 करोड़ का आंकड़ा ये पार करेगी, ये मेरी गारंटी है। इसके ऊपर जितना भी होगा इस मूवी का नसीब है। बाकी दोस्तों क्या ये ओवरसीज से ओवरसीज से दोस्तों ये जो मूवी है क्या पचास करोड़, क्या साठ, सत्तर, अस्सी क्या कमा सकती है, क्या लगता है आपको? क्योंकि देखो भाई ब्रह्मास्त्र जैसी मैग्नम ओपस मूवी ने सौ करोड़ पार किए थे, तो क्या ये मूवी पचास करोड़ पार कर सकती है? आ, क्या कहना है दोस्तों आपका, बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।